हेलो दमशकार दोस्तो मैं हूँ संजीव कुमार और आप देख रहे हैं संजीव कुमार लेक्चर्स इस वीडियो में हम 12th Class Macro Economics के वारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं तो यहाँ पर हमने अपना चैप्टर नमबर वन जो है वो स्टार्ट कर दिया था यहाँ पर हम कुछ गुट्स के वारे में बात करेंगे ऐसे गुट्स जो की प्रेडियूज होते हैं हमारी एकॉनमी में ऐसी वस्तुएं जो उनके परकार जो की हमारी अर्फेवस्ता में जो है वो उत्पादित की जाती हैं तो चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं एकनोमिक्स अकाउंट्स और बीएस्टी रिलेटेड वीडियोज को देखने के लिए मेर चैनल को सस्क्राइब पीजिए और बैल आइकन पर इट कर दीजिए जिससे आपको जो है वो नोटिफिकेशन में इता रहे हैं तो यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले दो ताइप के गूट्स आते हैं जो कि हम एकनोमिवे प्रिड्यूस करते हैं और भी अलग अलग टाइप के final है क्या ठीक है इसको simple वातला में समझते हैं मान लेजिए एक producer है जो की क्या करता है wood को लेकर आता है wood मतलब की जो यहाँ पर लकड़ी आती है ठीक है उस लकड़ी से वो क्या करता है कुछ बना भी सकता है ठीक है producer जब वो producer जो है वो इस लकड़ी को कुछ बनाने के लिए लेकर आया मतलब की वो यह चाता है कि मैं इससे table बनाऊंगा और बेचूंगा मैं इससे chair बनाऊंगा कुरसी बनाऊंगा और बेच दूंगा इने ठीक है तो यह goods क्या कहलाएगा intermediate goods कहलाएगा क्यूं कहलाएगा जड़ा समझते हैं मतलब की कोई सा भी ऐसा goods जिसे हम किसी value addition के लिए लाया जाता है किसके लिए value addition value addition का मतलब क्या होता है कि हम उसे खरीद के लेकर आए 10,000 रुपे में लेकिन हम कुछ भी इसके कुछ manufacture करके कुछ अलग इसका type बना कर हम इसमें कुछ value को add करके 5,000 और इसे 15,000 रुपे में जो हैं वो resell करने वाले हैं मतलब resell मतलब इसे हम दुबारा बेचने वाले हैं उसने हमें बेचा हम खरीद के लेकर आए और इसे हमने खरीदा भी इसलिए क्यूंकि हम इसे दुबारा से बेच सके ठीक है friends तो यहाँ पर यह goods जो है वो intermediate goods कहलाता है ठीक है अब अगर मैं बात करता हूँ कि वो यह लकड़ी कोई भी वेक्ति है मैं यहाँ पर producer मैं कहा रहा हूँ कि यहाँ पर एक यह वेक्ति है वो अपनी ले क्या करता है एक bread का जो है वो packet लेकर आता है ठीक है bread pack लेकर आता है जहां पर उस bread को जो है वो consume करता है ठीक है खुद consume करता है अपना पेट भरने के लिए तो ये bread का package जो है ये goods है ये goods कैसा goods क्यलाएगा final goods क्यलाएगा लेकिन अगर ये वेक्ति ये जो है वो bread का package लेकर आता जो उसे consume ना करके उसको जो है वो क्या करता एक bread पकौड़े की shape में जो है वो बना देता और अगर उससे कुछ income कमाने नहीं कोईश करता मतलब कि इस bread को लेकर आया इससे bread पकौड़ा बनाने के लिए और उसको जो है वो क्या करेगा आगी जा कर sale कर देगा एक sandwich ब्रेट का उसने सैंडविच बनाया और सैंडविच बनाकर जो हूँ मार्केट में सेल कर दिया तो यह गुट्स जो ब्रेट का पैकेट था यह उसके लिए फाइनल गुट्स नहीं रह जाएगा अब उसके लिए गुट्स कैसा बन जाएगा intermediate गुट्स बन जाएगा मतलब कि ऐसा गुट्स जो की हम resell के लिए या फिर कोई भी गुट्स जो हम जो है वो किसी value addition के लिए resell के लिए या उससे कुछ बनाकर बेशने के लिए लाते हैं तो वो intermediate गुट्स कहलाता है और ऐसा कोई गुट्स जो हम अपने consumption के लिए लेकर आते हैं ठीक है वो हमारे लिए final गुट्स कहलाता है अब अगर मैं आपको और बता हूँ अच्छे से तो final गुट्स वो गुट्स है जिसे किसी final प्रयोग करता मतलब जो final user है उसका उसके द्वारा consume या use किया जाता है वो final गुट्स कहलाता है ठीक है जैसे इस bread का packet एके द्वार finally use किया जा रहा था और कोई नहीं था मतलब कि और किसी को नहीं देने वाला था तो bread का packet इसके लिए कैसा गुट्स कहलाएगा final गुट्स कहलाएगा ठीक है यहां पर दो type है हमारे पास सबसे पहला type है हमारे पास consumer final goods और दूसरा है producer final goods मतलब कि consumer अभी हमने बात करा एक consumer है जिसने bread का packet लिया और खुद consume कर लिया और अगर खुद consume कर लिया तो यह final goods होगा कैसा final goods होगा final consumer goods होगा अंति मुभोग वस्तू होगी ठीक है friend समझ में आओगा आओगा आपको यहां तक अब हमारे पास final producer goods कौन सा होता है ऐसा goods जो कि producer अपने लिए use करने के लिए लाया ह मतलब कि उससे वो जैसे लकड़ी यहां पर मैंने example दिया था लकड़ी से table या chair बना कर बेच देगा ऐसा ना करे उसके साथ तो यहां पर मैं example देता हूं कि अगर वो जो है वो एक tractor लेकर आ जाता है और उस tractor से जो है वो खुद ही अपने consumption अपने use के लिए लेकर आता है तो वो producer का tractor production करेगा उससे लेकिन जो tractor है वो उसके द्वारा ही use किया जाएगा इसलिए tractor इसके लिए क्या हो जाएगा final producer goods अंति मुतपादक वस्तो हो जाएगी ठीक है friends यहां तक आपको समझ में आया होगा और intermediate goods क्या है जब उस goods का जो है वो value addition मैं क्या लिख सकता हूं value addition किय जाए ठीक है उसको resell किया जाए दूसरा point हम कह सकते है उसको resell objective से लिया जाए ठीक है या फिर हम उसको in future finally finally not used मतलब क्यों से हम finally used ना कर रहे हो तो भी वो हमारे लिए क्या हो जाएगा एक intermediate goods हो जाएगा example के लिए मैंने आपको लकडी ली example के लिए मैं आपको ले लेता sugar can sugar can मतलब की गना तो sugar can एक preuser लेकर आया और उससे जो है वो क्या करेगा उससे रस निकालेगा रस से जो है वो शुगर बनाएगा ठीक है चीनी बनाएगा वो गन्ने लेकर आया मालों 5000 रुपे के उसने processing में डाला और 5000 रुपे और लगा कर उस गन्ने को उसने जो है वो 10, 5000 रुपे में जो है वो sale कर दिया मतलब की 5000 का goods 5000 रुपे और extra उसमें बेच कर वो उसमें लगा कर उसने जो है वो 10,000 का goods क्या कर दिया तैयार कर दिया market में यह जो है वो 10,000 का goods बेचेगा इस goods को तो यहाँ पर यह goods जो है वो 5000 हमारे लिए एक intermediate goods कहलाएगा ठीक है मतलब की ह हमारे लिए एक मद्यवर्ती वस्तू होगी यह हमारे लिए value addition होगा मतलब की मूले वृद्धी होगी क्योंकि इसमें क्या किया गया है 5000 का value add की गई है तो यह एक value addition हो जाएगा और यह जो 10,000 final हमारे पास निकल के राया यह किसी ना किसी दुआरा finally use किया जाएगा तो यह final goods होगा ठीक है जो की finally sale किया जाएगा producer के दौरा और यह final good जो है वो बन जाएगा clear friends यहां तक आपको समझ में आया होगा अच्छे तरीके से कि हमारे पास intermediate goods और final goods जो है वो क्या होते हैं हमारे पास final consumer goods final producer goods क्या होते हैं इनको detail में हमने जो है वो इस video में पढ़ा है ठीक है friends अब हमारे पास कुछ और type की वीडियो होती हैं आप इसे goods होते हैं मैं जो है वो अभी इसी वीडियो में आपको बताऊंगा तो आप इसे पहरे note कर लीजिए फिर मैं आपको उसके वारे में बताता हूँ ठीक है तो pause करिए वीडियो को और note कर लीजिए अब हम जो है वो कुछ और type के goods के बारे में देखते हैं तो सबसे पहला होता है हमारा consumer या consumption goods मतलब की उभोगता और उभोग वस्तुएं और दूसरा हमारे पास पूंजीगत वस्तुएं मतलब capital goods होते हैं तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं consumption consumer goods से तो consumer goods या consumption goods वो goods होते ह जिन्हें कंजूमर बोका का बोक किया जाता है कि यहां पर बोक बोक सकता है कि कह सबस्तय है कि यहां पर बीदक कर सकते है feel कर सकते हैं तो वो भी एक तरीके के consumption goods है और हमारा consumer goods भी है clear तो यहाँ पर चार टाइप के goods हमारे पास दिये हुए हैं सबसे पहला है durable goods मतलब की टिकाओ वस्तु तो टिकाओ वस्तु वो वस्तु है जो की लंबे समय तक टिकती है मानलो दो साल तीन साल चार साल तक टिक जाती है जैसे हमने जो है एक बाइक खरीद ली बाइक अराम से हमारे पास चार साल तक दो साल तक टिक जाता है मानले ते मिलिमम ठीक है एक स्कूटर खरीद लिया मैंने वो स्कूटर भी टिक जाएगा ठीक है मैंने कोई टेलिवीजन खरीद लिया वो टेलिवीजन भी चार से पांस साल या फिर्म कह सकते हैं दो साल तक तो टिक ही जाएगा तो ऐसे गुड्स जो डियूरेबल हैं लंबे समय तक चलते हैं टिका हुआ अस्तुए डियूरेबल गुड देते हैं जूतों का एक्जामपल दे सकते हैं जो भी हम एक साल से पहले पहले बदल लेते हैं तो यह जो घुरष क्यालते हैं तो यह चलते तोisesti गैस्तव– 7 Ontario समय हमारे पास अ पास ऐसे goods जो की durable नहीं है मतलब चलेंगे नहीं जैसे अगर मैंने fruits खरीद के लेकर आया तो fruits भी एक goods है लेकन ऐसा goods है जो चलेगा नहीं लंबे समय तक दो दिन में खतम हो जाएगा एक दिन में खतम हो जाएगा ठीक है vegetable लेकर आ गया मैं milk लेकर आ हमें तो एक तरीके के ऐसे goods हैं जो लंबे समय तक नहीं चलने वाले खतम हो जाएगे एक दो दिन में तो यह हमारे पास कहलाते है non-durable goods यानि की हमारे पास गयर टिकाओ वो वस्तुएं जो की आगे लंबे समय तक नहीं चलेंगे ठीक है friends इसके बाद आता है non material goods या services बहुत एक बहुत एक वस्तुएं जो भी मैंने बताया था ना ऐसे goods जिने हम देख भी नहीं सकते छू भी नहीं सकते मतलब की सेवाए services मानलो मैं teacher हूँ आप teacher की services ले रहे हैं school में लेते होंगे तो services भी तो goods है लेकन वो एक ऐसा goods है नहीं उसे अब देख सकते हैं नहीं छू सकते हैं वो एक जो है वो non material goods है ठीक है material का नहीं बना हुआ है किसी भी टाइप का बस वो goods जो है वो consume किया जाता है consumers के द्वारा clear friends यहां तक आपको समझ में आया होगा इसके बाद आता है हमारे पास capital goods तो capital goods बेसिकली वो goods होते हैं जो productivity के काम आते हैं मतलब की हमारे पास उतपादन production के काम आएंगे मालनो manager है वो एक machine घरीद ली उस machine से मैं क्या कर रहा हूँ यहां पर एक machine है लंबे समय तक चलेगी बहुत लंबे समय तक चलेगी उस पह और क्या होगा depreciation लगेगा depreciation का मतलब होता है घिसावत का मतलब मुल्म लह रास का मतलब क्या हो जाएगाNow रहिए कि जाभा ह्या होती है उसको route का जाता है तो हम income अपनी जो है वो generate असानी से कर सकते हैं तो ऐसे गुड्स हमारे पास जो है वो capital goods कराएंगे जो कि हमारी capital को increase करने में help करेंगे capital को increase करने का means है कि ऐसे type के goods जो कि मुझे income generation दे मेरे पास अभी 10,000 रुपे हैं 20,000 करके देते हैं यानि कि कुछ income को generate करने के लिए help करते हूँ ठीक है friends यहां तक मैंने आपको पूरे के पूरे economics system में जितने भी goods आते हैं उनके types मैंने आपको बताने कोशिश करी है आपको जो हैं वो समझ में आये होंगे काफी important topic है national income को calculate करने के लिए और micro economics के कुछ points को basic points को समझने के लिए तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अगर बहुत जादा अच्छी लगी तो वीडियो को like जरूर करें comment करके बिना मत जाएं comment करके मुझे बताएं आपको वीडियो कैसी लगी और अगर आप एक नई वीवर है मेरे चैनल पर तो मेरी वीडियो को पूरा देखा है आपने और यहाँ पर अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है क्यूंकि अभी तक आप वीडियो को देख रहे हैं तो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी इसलिए मेरे चैनल को subscribe कर दें क्यूंकि इसी type की वीडियो जो हैं वो मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ 12 के economics की वीड साथ बने रहे है सस्क्राइब कर लीजिए क्योंकि इसी type की वीडियो आपको देखने को मिलती रहती है तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेर करना बिलकुल ना भीले क्योंकि शेर करने से मुझे भी थोड़ी help होगी और आपको भी कुछ ना कुछ help होई जाएग आने वाले future में तो चलिए दोस्तों वीडियो देखने के थैंक यू नेक्स वीडियो में जरूर मिलते हैं